इस वीडियो को देखने वाले सभी स्टूटेंट्स सभी एस्पिरेंट्स का मैं बिंग ऑफिशल यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं हाजिर्वान सब के वीच में एक और वीडियो लेकिन जिसमें लोग करने वाले 18 1222 की शिफ्ट तीन में जो मैट्स के 25 क्विशन आप लोगों से पूछे गए CGL 2021 के एक्जाम में हो सभी क्विशन हम लोग सौल करने वाले डेली 25 प्रिवेस एर क्विशन के प्रेक्टी सेशन में आपके लिए लेकर आ रहा हूं ताकि आपकी CGL, CPO, CHSR, MTS, Tynographer, Constable, JD, Delhi, Police, Constable, Selection, Post इन सभी एक्जाम्स की प्रेपरेशन बहुत अच्छे से हो जाए बेस डाउन लेटेश एस पैटन सारी क्विशन में आपको सौल कर रहा हूं सौल्यूशन दोंगा अब रपर अनलेसिस के साथ इंग्लिस हो रिंदी दोनों में मारी स्टेट्परेंट रहने वाली है मैं प्रतीक सेटी पहले ही एक्टेप्टेव यानि की CGL 2019 में मैं एक्साइज इंस्पेक्टर सेलेक्ट हूं मेरा ओल इंडिया रेंक था 1115 और मेरा मैच में प्री में 50 और 50 स्कोर था और में मेरा 197.5 आउट और 200 स्कोर था और इससे पहले मैं आप लोगों को 11 वीडियोज प्रवाइड कर चुका हूं अभी आपको आई बटन पर उनके प्लेलिस्ट मिल जाएंगी इस वीडियोज के बाद इस वीडियो के बाद 9 वीडियोज हो रहती हैं और उसके बाद हमारा CGL 2021 की जो 21 shift कंड़क्ट हुई थी उसमें Maths के 500 बच्चस क्रिशन आपसे बूचे गहते हैं उस सारे क्रिशन यहां पे सौल हो जाएंगी सकते हुए और उसके लावब CGL पर हमारा मीन फोकस रहेगा और इसके लावब में प्रीवेस यह प्रीशन भी आपके लिए लेकर आऊंगा 2019 और 2020 के तो मैंने सिरफ CPU, CGL, CHSL की कराये थे पर 2021 से मैं SSE से जुड़े सभी एक्जाम जो जो एक्जाम SSE कंड़क्ट करता है और उनमें जो Maths की क्रिशन आपसे बूचेगा 2021 से वो सारी कुशन हम इस चैनल पर करने वाले है इमेल ऐडी वाट्सप नमबर आप लोग कुछ पूछना चाहता है और बूच सकता है और यह जो जो अभी तक चैनल पर मैंने कराया उन सब की ब्लेइलिस्ट का लिंक है तो एक बार आप चैनल पर जरूर गूथ हूं चैनल सकता है और है और यहां से बता करता हूएं कैसे जैसे आपने ड़ेखा कि ॏ जी की यह होल स्कॉयर पहलता है a square, मतलब root x का square plus b square minus 2 a b और यहाँ पर root 3 का square कितना हो जाएगा 3 तो आपने देखा x plus 1 by x minus 2 की value आपको कितनी दी है 3, तो x plus 1 by x की value कितनी होगी आपको पता है x plus 1 by x की value अगर a हो तो x square plus 1 by x square क्या होता है a square minus 2 तो आपने देखा 25 minus 2 कितना जाएगा 23 अब similarly दुबारा अब x की power 4 plus 1 by x की power 4 की value निकाल सकते हैं कैसे जैसे आपको बता है x square plus 1 by x square की value p है अगर x की power 4 plus 1 by x की power 4 की value निकालनी हो तो p का square minus 2 हो जाएगा तो 23 का square कितना होता है 539 में से 2 गए तो कितना जाएगा आपके बास 527 आजाएगा जो की correct answer है अब ये वाला question है थीक है तो आपको पता है कि 12 into sin 3 a की value कितना है 10 degree तो 3 a कितना हो जाएगा 30 degree sin 30 कितना होता है 1 by 2 और नीचे नीचे भी आपके बास कहा है 9a by 2 9 into a मतलब 10 9 into 10 90 by 2 कितना हो जाएगा 45 45 sin 45 कितना होता 1 by root 2 माइनस 4 और फिर आपने देखा कि ये हो जाएगा 50 plus 10 60 60 कितना होता को 60 1 by 2 चिक है तो आपने देखा 6 plus 5 by root 2 और 9 by root 2 minus 2 तो आपने देखा 6 root 2 plus 5 by root 2 और 9 minus 2 root 2 by root 2 तो आपने देखा root 2 से root 2 गया 6 root 2 plus 5 9 minus 2 root 2 is the correct answer तो first option is the correct answer question में बूला है 2 similar triangles है कौनकों सी PQ और MND triangle PQR जो है वो similar है triangle MND तो आपको बोले longest side जो है triangle PQR की वो 28 cm है आपको बोले longest side बता है देखा आपको एक चीज़ बता है क्या कि अगर दो triangle आपस में similar हो जाए तो उनकी side का जो proportion होता है और side का proportion हम लेक लिख लिया PQ, MN, QR, NT और PR, MT तो ध्यान रखना जो longest side होगी PQR की उसका proportion भी longest side से होगा triangle MND similarly अगर shortest side है PQR की तो इसका proportion भी shortest side से होगा MND ठीक है यह चीज़ ध्यान रखेंगे ठीक है और आपको बता है यह जो होता है क्या होता है under root of area of triangle PQR MND ठीक है और यह जो है equal होता है किसके मतलब यह पूरा सारा system यहां से लेके यहां तक किसके equal होता है parameter of triangle PQR upon parameter of triangle MND ठीक है तो आपने देखा इन दोनों को solve करके आपका answer आजाने का longest side of PQR कितने दिया है 28 longest side MND की आपको निकालनी है और आपको area पर गिवन है कितना 196 triangle PQR का और MND का कितना गिवन है 169 तो यह कितना हो गया 14 यह कितना हो गया 13 उसके बाद बोला D जो है point है D is a point on a circle such that 24 cm long cord AB AB एक cord है जो कि 24 cm लंबी है और D पोइंट है circle पे और OD जो है इसको bisect कर रही है ठीक है cord AB को ठीक है और cod की लंध आपको गिवन है कितनी 24 cm ठीक है तो आपको बूलाए कि OD जो होना bisect कर रही है bisect का मतलब क्या हो गया आप सबको पता है कि bisect का मतलब क्या होता है कि 2 equal हिस्सों में divide कर रही है ठीक है अगर यह point O है और यह D और यह code AB है तो OD क्या कर रही है AB को 2 equal हिस्सों में बाट रही है मतलब bisect कर रही है आपको पता है कि जब भी center से cord के किसी point पे या फिर ऐसा भोल सकते है center से जब cord का midpoint join करते है center से cord का midpoint अब यह midpoint होगा ना क्या है bisect कर दिया bisect मतलब 2 equal हिस्सों में बाट दिया किसको AB को कौन-कौन सा हिस्सा AE और EB अगर AE के length EB के equal है मतलब E जो है midpoint हो जाएगा क्योंकि यह बीच का point होगा तब ही दोनों side जो है उसमें equal हो जाएगी AE और EB तो आपने देखा कि आपको AB के length पता है कितनी 24 तो AE और EB दोनों के length सेम है तो 12-12 cm की होगा अब आपको एक चीज और पता है क्या कि radius जो है circle की वो कितनी है 15 cm आपको बोला कि आपको CD के length बताना है अच्छा आपको point given है कि AB जो है OD से bisect होता है point C पे अच्छा ये point C है चलो ये तो पता लगया अब आपको CD की length बतानी है ठीक है तो आपने पहली बात तो ये देखी कि ये 90 degree ये 12 ये 15 तो आपको बता है 15 अगर height news है तो 9, 12, 15 का एक triplet होता है तो आपको यहां से पता लगया कि OC की जो length है आपको 9 cm आपके बास आ गई और आपको ये भी बता है क्या की OD की जो length है वो किसके equal हो जाएगी radius की radius कितनी है 15 तो 15 में से 9 गया तो कितना आजाएगा आपके बास 6 आ जाएगा बतलब CD की जो length है आपके बास कितनी आ जाएगी CGL 2021 में और CHSL में 2019 और 2020 में तो हद मार की question आएगा मतलब इतना question पूछा गया है तो आपको बता है formula क्या होता है MP by CP 100 plus profit percentage 100 minus discount percentage तो mark price की value कितनी है तो आपको निकालना cost price कितना है 500 profit कितना है 17 तो 100 में 17 जोड़ा तो 117 आ जाएगा और आपको discount कितने का दिया 10 का तो 100 में से 10 गया तो कितना जाएगा 90 अब ये तो गया और ये जोए आपका कट जाएगा 13 पे 13 पंजे कितना होता है 65 तो 650 आपका मार प्राइस आ जाएगा question में बोला AB एक diameter है circle का और circle का जो center है वो O है तो माल लिजे कहीं यहां center होगा और tangent जो है point C पे है मतलब tangent जो है circle को में पॉइंट C पे तो tangent at point C है उन्थ a circle और जब tangent को produce किया गया और AB को produce किया गया तो ये P पड जाकर मिले आपको बोला है angle APC angle APC जो है मतलब ये वाला जो angle आपको कितने बोला है ये वाल ऑल necessary 38 डिगरी है आपको बताना एंगल PCV PCV यानिए कि आपको ये वाला आंगल पताना है कि ये वाला आपको कितिनो ठीक है तेखो पहली बात तो ये आप क्या करो मिलादग पर चेक है तो आपने ये मिला दिया, आपने देखा कि radius जो है, OC एक radius है, CP जो है वो tangent है, radius और tangent आपस में कौन सा angle बनाते है, 90 का, अगर ये angle 90 हो गया, और triangle OPC की अगर मैं बात कर रहा हूँ, एक angle 90 degree, दूसरा angle 38 degree, तो तीसरा angle कितना हो गया, तीसरा angle हो गया, आपका 52 degree के पास, ठीक है, तो तीसरा angle जो है, triangle OPC में, एक angle अगर 38 है, दूसरा angle अगर 90 है, तो तीसरा angle कितने का हो जाएगा, आपका 52 degree का हो जाएगा, फिर आपने एक और चीज़ देखी क्या, कि OC जो है, वो OB के equal है, क्योंकि दोनों radius है, तो triangle OPC में, sum of all angle of triangle कितना होता है, 180 degree, और OB OC के equal है, तो ये दोनों angle भी equal हो जाएगे, किसी triangle के अगर two side equal है, तो उनके सामने भी angle भी आपस में equal हो जाएगे, तो आपने देखा, कि एक active angle 12. तो आपने देखा कि बाकी के दोनों एंगल का जोड आपके बास कितना रह गया 128 और दोनों एंगल आपस में एकोल है अगर आपको एंगल PCB निकालना है तो मैं OCP एंगल में से अगर OCB एंगल घटा दू तो आप बोलोगे कि सर मेरा PCB एंगल आ जाएगा तो आपने देखा PCB एंगल की जो वैल्ली होगी आपके इस कितनी हो जाएगी 26 डिग्री अब यह वहला PCB आपको बोला है कि यह सम है मतलब टोटल 17200 रुपे सिंपल इंटरस्ट पे लेंट किया गया दो पार्ट पे ठीक है तो आपने माल लिया कि उसने जो है ना 8% पर एकस क्योंकि आपको आपको बच परसेंट की मनी उसने पर कितन ही थी आठ परसेंट पे उसने मान लिया आपने कि उसने आठ परसेंट पे एक्स रूपीज जो है वो सिंपल इंटरेस्ट पे लेंट किये तो आपको बता है कि सिंपल इंटरेस्ट का फर्मूला क्या होता है सिंपल इंटरेस्ट प्रिंसिपल प्रिंसिपल आपने X माल लिया रेट कितना है आपका आठ टाइम कितना दो साल by 100 अब ये सिंपल इंटरेस्ट आगया आपका कौनसी अमाउंट पे X अमाउंट पे अब X अमाउंट 17.200 में से उसने X अमाउंट जो है वो तो 8% पे दे दी तो बची कितनी जो 8% पे प्रिंसिपल वो सिंपल इंटरेस्ट इतना आगया और 10% पे प्रिंसिपल इंटरेस्ट इतना है अब आप इसको सॉल कर सकते हैं अब ने देखा अगर मैं दो कॉमल ले लू तो आपने देखा कि ये तो 15,04 आ गया है यहां से और फिर इसके बाद भी मैं एक बार और काट सकता हूं कितने वे आपने देखा दो दुबारा कॉमन लिया जा सकता है यहाँ पांच और यहां पे चार और आप देख रहे हो कि अगर मैं इसको दुबारा काट तो तो तेड़ सो पचातर साथ सो बागन हो जाएगा ठीक है फिर मैं पांच तो आपने देखा कि पांदूनी 10 और 75 जा 35 और 6 और यहां पर 3 तो यहां पर कितना आगा आपके पास 8600 ठीक है तो आपने देखा कि यहां पर 8600 माइनस का एक्स बचेगा और इधर कितना आ जाएगा 75200 तो एक्स की वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी 86000 में से 25200 गया तो आपके पास कितना आ जाएगा 10800 मतलब 10800 एक्स की वैल्यू यह आपको निकाल ले दी एक्स क्योंकि वो मनी है जो उसने लेंट किया 8% पर एनम में जो कि हमने लेट किया था तो आपने देखा कि एक्स की वैल्यू जो है 10800 मतलब उसने 10800 रुपे जो है वो 8% पर पूछता कि 10% पे उसने कितना लेंट किया है तो आपने देखा 10% पे कितना किया 17200 माइनस X तो इसमें से आप माइनस कर देते हैं तो आपके बाद जो वैल्यू आती वो आ जाती कि उसने 10% पे इतना जो है अमाउंट लेंट किया है आपको बोला volume of a sphere आपको diameter बदाना volume of a sphere के होता है 4 by 3 pi, pi को 22 बेटे साथ मानना है r का cube और यहां पे आपको कितना आगया 4851 तो आपने देखा अगर मैं इसको 11 पे गटू तो यह दो पे जा रहा है और यह जाएगा किता है 4, 4, 1, 441 अब आपने देखा कि r cube की value जो है वो किसके equal आगी 441 into 21 और यहां पे कितना आगया 8 तो आप देखो r की value अगर मुझे निकालना है आपको बते है डायमेटर डायमेटर जो होता है वो twice of radius होता है तो twice of 21 बते दो जो कि आपके आज कितना आ जाएगा 21 आ जाएगा आपके पास question मैं बोला है from a top of a 195 meter high cliff अब मान लीजी आप यह जो है आपका cliff है high cliff यह जो आपका cliff है ठीक है और इसकी height कितने की बन है इसको आपको इसकी height जो है वो आपको 195 meter की बन है ठीक है आपको बोला angle of depression मतलब angle of depression जो है आप मान लीजीए कि यह स्ट्रेट लाइन है तो angle of depression जो है मतलब यह वाला जो angle है यह बन जाएगा top of the tower आप मान लीजीए कि यह tower है तो top of the tower पे जो angle of depression बन रहा है कितना बन रहा है आपका 30 degree और जब bottom of the tower मतलब यह जो आपका bottom है इस पे जो angle of depression बन रहा है एक सो बचानवे मेटर हाई cliff के top से यह कितना बन रहा है आपका 60 degree तो आपने देखा कि मैं ऐसा कर सकता हूं कि मैं यहां से आपने देखा अगर यह वला एंगल 30 है तो यह एंगल भी 30 हो जाएगा और यह पूरा एंगल 60 है और क्योंकि यह हूँ ऐसे रहे कैसे कि आपने देखा यह जो है ना इसके parallel है और हमने इन दोनों के बीच में यह ड्राव कर दिया तो आपने देखा यह alternate interior एंगल बने हुए इसी तरह यह अगर 60 है यह पूरा अगर 60 है तो यह भी आपका 60 degree हो जाएगा ठीक है अब question solve करना असान होगे आप लोगों के लिए question में बोला क्या था कि 195 meter high cliff है उसके top से आपने angle of depression देखा दो जगा tower के top पा और tower के bottom का तो आपने देखा tower के top का जो angle of depression है 30 degree है tower के bottom का जो angle of depression है आपका 60 degree है तो आपने देखा कि यहाँ पे 195 meter जो cliff है उसका जो top है वो यहाँ पे था तो यहाँ से हमें angle of depression देखने थे चीज़ आपको समझ आ गई होगी होगी उमीद करता हूँ तो आपने देखा 30 degree 30 degree अगर right angle triangle में 30 degree angle है तो 30 degree के 7 वाली side जो होती है वो root 3 होती है सा happiness क्योंता है पैसरा ओता है फिर आपने देखा कि 60 degree में क्या होता है कि जो साथ वाली side होत की 1 होती है happiness होता है दो रूट 3 की वेल्यू आपके उसके कितनी हो जाएगी, 3 हो जाएगी, ठीक है, मतलब मैंने कुछ इंग लिया, मैंने आपका जो 30 डिगरी वाली ट्राइंगल थी, जो आपकी ये 30 डिगरी वाली ट्राइंगल से कोरिलेट कर दिया, प्रेड़े मैंने क्या किया, कि 30 डिगरी जो मैंने गोले में लिख लिया, फिर मैंने 60 डिगरी वाले को ऐसी लिख लिया, कि 1 सामने वाली रूट 3 और हैपनी जो तो होता है, अब मैंने क्या किया, कि 30 डिगरी वाली ट्राइंगल को 60 डिगरी वाली ट्राइंगल से रिलेट कर लिया, उल्टा बोल दिया, 60 डिगरी वाल अगर equal है तो root 3 अगर यह है तो नीचे भी root 3 आजाएगा तो एक की वेलिव अगर root 3 तो root 3 की कितनी हो जाएगी root 3 तो root 3 यानि की 3 हो जाएगी मतलब अब बात सिर्फ एतनी सी है कि 60 degree के हिसाब से मैंने 30 degree वाली triangle की measurements ले ली ठीक है तो आपने देखा कि यह पूरी length कितनी है 3 और यहां से लेगे यहां तक कितनी है 1 तो यहां से लेगे यहां तक कितनी रह जाएगी 2 ठीक है आपको बोला height of the tower बतानी है height of the tower है कितनी 2 क्योंकि यहां से AC जो है height of the tower है तो यह कितनी है length 2 है ठीक है तो आपको cliff की length दी है cliff कितना है total total cliff जो है वो कितना है 3 3 की length आपको दे रखी कितनी 195 दीन की value 195 तो 1 की value जो है वो कितनी हा जाएगी 65 और आपको निकालना क्या है height of the tower मतलब 2 की value तो 2 की value आपको जाएगी 130 बस इतना सा question बस आपको यह क्या करना है 30 degree के इसाप से ratio लेना है 60 degree के बसे 70 degree वाली को 30 degree के बसे लिखना है 60 degree वाली को 30 degree वाली के हिसाप से लिखना है इतना सही है question होड़ तो कुछ नहीं है अब यह बला question है ठीक है election है थो candidates के बीच में आज तक जब तक यह question आ रहा था ना जब तक आज तक के question पूछा गया देखो उस question में क्या होता था कि आपको बोलता था कि in an election between two candidate 5% of the registered voter didn't cast their vote उन्होंने वोट नहीं डाला, 10% invalid vote और नोटा हो गए, तो आज तर जो question था न वो ऐसे solve हो रहा था, कैसे कि देखो 100% total number of votes, जिसमें से 5% लोगोंने vote नहीं डाले, और 10% vote invalid निकल गए तो अब बचे कितने आपके वास, 85% vote, 85% में से जीतने वाले candidate को, sorry, 85% बचे, अब total जो votes मिले, जीतने वाले candidate को कितने मिले, 60% तो हारववे को कितने मिले, 25% तो इन दोलों का difference आज तक होता था, ठीक है, मतलब 100% भी बात चलती थी, पर इस वाले question में language तो वही दे रखिय है, कि आपको इसी तरीके से solve करना है, जीसे अभी बने कराया, पर इस question का, उस solution से answer नहीं आएगा, इस question का solution जो है, वह ऐसे होगा, आपने माले है, total number of votes कितने, 100%, 100% total number of votes है, जिसमें से 5% जो है, लोगों ने vote नहीं किया, तो अब बचा कितना vote, 95% लोगों ने vote किया, ठीक ह वोने vote डाले, उनका जो 10% था, ठीक है, इसने तो 10% अब ता votes दे दिया, आपने लोगों को समझाएगा, कि total votes का वो 10% दे रहा है, ठीक है, equation तो उसने गड़बड ही करी है, मतलब पहले जो इस equation से question आता था, वो तो जो मैंने अपसे पहले जो तरीका बता है, उस से solve हो जा परसेंट ने डाले, अब 95% के जो 10% है, लोग, 95% के जो 10% लोग है, जिन्होंने vote डाला, वो इनवैलिड हो गया, और नोटा में चला गया, तो मतलब 90% vote जो है, वो दो candidates को पढ़े, दो candidate के बीच में election है, मतलब 95% का 90% जो है, मतलब जो vote पढ़े, जो vote कास्ट हुए 95%, उसक जो 90% है, वो वोट्स जो है, वो वैलिड वोट्स है, वो नोटा पर नहीं गिरे, इन दोनों candidate पर गिरे, तो आप देख सकते हों यहाँ पे, कि यहाँ पे जो value आपके बास कितनी आ जाएगी, 85.5%, अब यह 85.5% वोट्स ऐसे हैं, जो दोनों candidates पर टले है, अब इसका जो 60% ह अब इसका जो 60% है, वो winning candidate को मिला है, तो losing candidate को कितना मिला होगा, यह 85.5% अपने आप में 100% है, 60% इसका अगर winning candidate को मिल गया, तो losing candidate को कितना मिला होगा, इसका 40% और बोला कि won the election भाई इतना, मतलब जीता कितने वोटों से है, 17,271 वोटों से जीता है, परसेंटेज बे कितने वोटों से जीता है, आपने देखा कि winning candidate माइनस losing candidate, मतलब winning candidate के वोट और losing candidate के वोट जो है, अगर मैं difference देखो, तो आपने देखा कितने गा है, 17,271 और यहाँ तो आपने देखा, एक परसेंट की value कितने हो जाएगी तो यह बीस बैस हो गया, यह बटे पांच हो गया, और पांच जो है, यह कितने में काटे है, वो 17,50 तो 17.1 हो गया, ठीक है, अब यह जो है, यह exactly जाएगा, कितने पर जीरो, 101, ठीक है, तो एक हजार तस, एक परसेंट की value कितनी आ गई आपके पास, एक हजार तस, तो कितने थे, 100% जो कि हमने लट किया थे, ठीक है, तो 100% की value आ जाएगी, कितनी, आगे 2,0 लगा दो, मतलब, 1,001,000 जो वोट थी, वो, registered votes थी, ठीक है, मतलब, registered voters जो थे, वो कितने थे, 1,001,000, ठीक है, तो इसमें solution में थोड़ा difference है, उसको equation में ऐसा करना चाहिए था, कि 10% of the casted votes were found to be invalid or nota, और 60% जो ये votes है, ये सही लिखा है आपर, 60% votes है, या फिर ऐसा बोल सकते हैं, कि 60% of the casted votes between two candidates, तो ऐसा भी लिख सकता था, अब यहाला question है, आपको बोला कि manufacturer है, जिनने mark the price, मतलब, इतना price जो है, वो mark कर दिया article पे, तो आपका mark price जो है, वो कितना आगया, आपको रस 18,00 रुपे बोला कि manufacturer जो है, article को dealer को बेचता है, इतने के discount पे, और dealer जो है, further discount 8% पे मिल जाता है, net payment पे उसकी, अगर वो cash pay करे, आपको बताना है, कि amount dealer को कितनी pay करनी पड़ी, manufacturer को, तो आपने देखा, कि manufacturer ने mark price कितना रखा, 1800, पहले उसको कितने का discount मिला, पहले मिला 15% का, अब mark price के अपनी value 100%, इस पे 15% की छूट मिल गई, तो मतलब 85% value पे बेचा, अब एक discount देने के बाद जो value है, वो 100%, उस पे भी 8% की छूट दे दी, 100% में से 8% गया, तो कितना रह गया, 92%, तो अब इसको आप लोग solve कर जकते हैं, ठीक है, तो ये 17 पे गया, और ये 20 पे गया, और ये 9 पे गया, और 17 निव 153, 153 को अगर मैं 92 से multiply करूँ, ठीक है, तो ये आजाएगा, 1407.6, जो की equal हो जाएगा आपका, नियरेस रूपी बूच है, तो 1408 आपका correct answer होगा, आपको बोला area of the cardboard, मतलब कितना cardboard लगेगा, ताकि ए closed box बनाया जा सके, 20 cm x 10 cm x 8 cm, पहली बात तो आप dimension देखके समझ गए, पहली बात तो आप box देखके, एक चीज समझे क्या, कि अगर box बनेगा, यहां तो वो cubical form में होगा, या वो cubodical form में होगा, मतलब cubical figure में होगा, या cubodical figure में होगा, फिर आपने देखा, कि 20, 10 और 8, जो इसकी dimension दिया है, length into breadth into height, तो आप यहां से देखके समझ गए, कि same length नहीं है, मतलब same dimension नहीं है, मतलब कहने का मतलब यह है, कि जो यह length, breadth और height है, इनकी value अलग अलग दिया, तो आप समझ गए, कि यहां पर एक cuboid है, तो आपको एक cardboard बनाना है, closed box है, अब closed box है, तो आप लोग एक चीज समझ कि यह जो closed box है, यह मतलब पूरे total surface area की बात कर रहे है, मतलब आपको बताना है, कि total surface area of cuboid, जिसके dimensions जो है, वो इतनी है, तो आपको बताना है, area of cardboard कितना लगे है, तो total surface area की value बता दो, तो आपको बता है, total surface area का formula क्या होता है, to length into breadth, plus breadth into height, plus height into length, आपने देखा length into breadth कितना 20, into 10 कितना 200, और breadth into height कितना 10, into 8 कितना 80, height कितना 8, यह 160 हो गया, तो आपने देखा, 80 में 160 जोड़ा, 240 में 200 जोड़े, 440, तो 440 into 2 कितना हो जाएगा, 880 जो कि करेक्ट आप बहुत बढ़िया question, यह वाला question जो है, बहुत बढ़िया question है, ठीक है, आपको बोला है, अनुप कें रो 33 km downstream, पहले तो downstream को D से denote करके लिख़तो, upstream को U से, और यहाँ पर कर लिख़तो, आप टाइम लिखतो, ठीक है, आपको बोला है, अगर 13 km downstream जाए, और 35 km upstream जाए तो कितना डाइम लग रहा है, 8 घंटे, he can row 44 km downstream 28 km upstream same time में मतलब उसमें भी उसको 8 गंटे लगा ठीक है अब आपको एक चीज़ बताए क्या कि यह distance given है यह distance given है यह time given है ठीक है मतलब time जो यह given है यह कुछ नहीं है यह आपको बोल रहा है कि जो downstream और जो upstream में time लगा वो total मिलाके जो time है उसकी value given है कितनी 8 गंटे तो time के होता है distance upon speed तो distance यह है अब इसके नीचे speed आया होगा इसके नीचे speed of upstream आया होगा ठीक है ना अगर मैं total time देख रहा हूं downstream और upstream जिसकी value 8 गंटे है तो यहाँ पर time of downstream और यहाँ पर time of upstream time का formula क्या होता distance upon speed distance लिखा है 33 और upstream का distance कितना है 35 तो 33 भाई speed of downstream और 35 भाई speed of upstream और ऐसे ही यहाँ पर वह होगा speed of downstream निकाल को ठीक है मैं hit and trial method से आपकी speed of downstream निकाल को आपने देखा कि अगर मैं यहाँ तीन रख दू अगर मैं यहाँ तीन रख दू तो तो तीन जो यह 33 को कितने में गाटेगा 11 गंटे में मतला time of downstream में 11 गंटे लगए और total time लग रहा है अगर time of upstream 0 गंटे भी लगए तब भी 8 गंटे नहीं आ सकता है यहाँ पर मतलब 11 गंटे कितना होगा हद मारके 11 ही होगा ना वो तो आपने देखा यहाँ आपर 8 कैसे आगा बहुसी बली नहीं मतलब 3 जो वैलियो गलत होगा यह अब 11 पर चेक कर लो आपने देखा कि speed of downstream अगर आपने 11 माने तो 33 भाई 11 कितना आगा तीन अब यहाँ तीन आगया टोटल टाइम लग रहा है आठ गंटे downstream में अगर तीन गंटे लगे तो upstream में कितने लगने चाहिए पांच गंटे लगने चाहिए ना अगर total time लग रहा है downstream और upstream में 8 गंटे तो मेरी speed of upstream साथ आ रही है अब नीचे वाली से आप चेक कर लो कि आपकी जो value है 11 और 7 वो सही है आपने देखा यहां 11 रखा आपने यहां 7 रखा आपने देखा इसको 4 पे गाट रहा है 11 जो है इसको 4 पे गाट रहा है 4 और 4 मतलब speed of downstream जो है वो आपके वाश कितनी आ गई 11 km पर और speed of upstream जो है आपके इसके तनी आगी 7 km पर आपकी value सही है आपको बोला है कि time बताओ total time कितना लगेगा 55 km downstream जाने में और 14 km upstream आने में तो downstream जाने में कितना time लगा distance upon speed speed कितनी है downstream की गह रहा है upstream आने में कितना time लगा 14 km distance से speed कितनी है 7 तो आपने देखा कि ये गया 5 और 2 7 7 गंटे जो है वो total है अब ये वहला question है कुछ नहीं है इस question में पहले divide कर दो तो 3 divided पर 1 कितना 3 और ये 5 में से 2 गया कितना जाएगा 3 और 9 में से 2 गया 7 तो आपने देखा 3 इंटो 2 6 9 बटे 7 अब ये वहला question है देखो theta की 3 values होती है जब 0 से 90 degree के बीच में theta और 0 और 90 degree नहीं है तो आपने देखा theta है कि 3 value आप लगा के देख सकते हो 30 45 60 पहले 30 रख लो 30 आपने रखा तो sign 30 कितना होता है 1 by 2 का square कितना 1 by 4 और cost 30 कितना होता है root 3 by 2 ठीक है और चेक कर लो फिर आपने देखा root 3 solve के कभी भी 3 बने गई नहीं मतलब 30 degree value नहीं possible फिर आप 45 रखोगे 45 रखोगे 1 by root 2 आजेगा वो भी possible नहीं 60 रख लो 60 आपने रखा तो आपने देखा 2 sign 60 कितना होता है root 3 by 2 तो का square करेंगे 3 by 4 हो जाएगा plus 3 by 2 आपने देखा कि 3 बटे 2 प्लस 3 बटे 2 आपके बस कितना आ जाएगा 6 बटे 2 यानि कि 3 आ जाएगा left hand side equal to right hand side हो गई मतलब theta की value जो है 60 degree है अब 60 degree इसमें टाल दो sex square 60 sex 60 कितना होता है बली बाद तो cost 60 होता है 1 by 2 तो sex 60 कितना हो जाएगा तो का square 4 और cut 60 कितना होता है 1 by root 3 का square 1 by 3 तो 4 सही एक पटे 3 जो है correct answer अब यह बला question देखो दूबार आ गया question एक पर पहले भी पूछा जा चुका है CGL 2021 के exam में ठीक है वह भी मैंने आपको कराया था सबसे पहले ऐसे questions को solve करने का तरीका क्या होता है आपको पहले तो आपने देखा कि आपको क्या बोला कि LCM जो है दो नंबर का वह 22 गुना है किसके HCF के फिर आपको बोला है कि sum of LCM और HCF LCM और HCF का sum दे दिया कितना 276 आपको बोला एक नंबर जो 132 नंबर बताओ ठीक है तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि step 1 में क्या करते है step 1 में हम सबसे पहले LCM by HCF form बनाएगे तो LCM by HCF कितना होगा बाइस अब बाइस को क्या गर बन गए क्या 221 और 2 और 11 को प्राइम क्या होता है ऐसे नंबर का पेर जिन दोनों का HCF अपस में 1 हो दो और 11 का HCF जो है 1 होगा 201 का HCF जो है वो अपस में 1 होगा ठीक है और अब आपने क्या किया LCM by HCF form बनाए LCM by HCM ती जो value आई उसको को प्राइम में डिवाइड कर दिय है अब इसको HCF से बल्टिव लाई कर दो HCF की value कैसे निकालोगा आपको पता है LCM जो है 22 HCF के equal है ठीक है तो 23H की value आपके बाइस कितनी हो गई 246 तो HCF की जो value होगी वो कितनी होगे 12 तो HCF की जो value हो कितनी होगे 12 अब आपको पता लगज़ेगा कि correct pair कौन सा था दो इंटो 11 correct pair के 22 into 1 ठीक है तो आपने देखा यहां में कि 2 into 12 किया तो value कितनी है 32 ग्यारा इंटो बारा किया value कितनी है 132 आपको बोला है कि 2 number का LCM जो हो कितना है 22 HCF के आपको बोला है 2-9 में से 1 number जो 132 है तो आपने देखा कि 2 number आपने जो निकाले 1 number 32 एक number 132 और आपको बोला है कि 1 एक number 132 है मतलब यही वाला pair ठीक है क्योंकि इन दोनों number में से 32 और 132 में से एक number 132 है पर वो question में भी given है तो दूसरा number आपके बास क्या हो जाएगा सोरी 12-2024 होता है च्रीक है 12-2024 होता है तो आपने देखा कि 11-12 कितना 132 बार 12-2 कितना 14 तो आपने यहाँ पर देखा कि question में भी given है कि एक number दूनों number में से एक number जो है वो 133 है तो आपने देखा इन ही दो number में से एक नंबर 132 हो दूसरा नंबर कितना हो जाएगा 24 तो यही वाला पेर जो है वो सही है दूसरा पेर आप चेक कर लो आपने देखा कि इसकी वेल्यू जो है वो कितनी आजाएगी आपके बाद 264 आजाएगी चीक है और इसको सॉल करके आपके बारा आजाएगा क्वेश्चन में कहीं भी गिवन नहीं है कि वन ओफ दे नंबर इस 264 यह बारा तो यह वाला पेर जो है गलत है यही पेर सही है 24 और 132 आपका करेक्ट आउस है आपको बोला है average of set of 18 consecutive number is 20.5 आपको largest integer बताना देखो consecutive integers है consecutive integer का क्या मतलब हुआ कि gap हो एक का मतलब एक और दो के बीच में gap कितने का एक दो और तीन एक चार तीन और चार एक मतलब लगातार नंबर चल ले है ठीक है consecutive number क्या होते है कि कहीं से भी शुरू करो नो फिर उसके बाद जो नंबर आते हैं वो सारे लिख दो नो तस गयरा बरा तेरा चोदा ऐसे consecutive integers बोलते हैं इने ठीक है ना तो आपने देखा 18 consecutive integers तो आपने देखा number of terms कितनी है आपने देखा number of terms जो है 18 मतलब even number of terms है तो आपने देखा कि 18 नंबर है एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस गयरा ब average के equal हो जाती है पर अब यहाँ पर even consecutive terms है मतलब 18 terms है जो कि even number है मतलब number of terms जो है वो even है तो even जब भी number of terms होगी तो आपको एक चीज़ यहाँ पर पता है क्या आपको पता है कि बीच के दोनों number का आपको बता है 18 number में बीच के दो number क्या हुए नोवा और दसवा number इसका जो average है वो आपका पूरी consecutive 18 जो integers है इसके average के equal होगी छीक है मतलब आपने देखा यहाँ पर कि यहाँ से आपको एक चीज़ समझा रहे है कि नोवा और दसवे number का अगर average 22.5 है तो नोवा number जो है वो 22 ह होने वाला है तब ही जाके 22 प्लस 23 जो है वो आपके पास कितना हो जाएगा यहाँ फिर अगर कोई बोलेगी सेर आपना एक पर करके दिखा तो देखो एक चीज़ क्या के 9 और 10 नंबर के 10 नंबर वो है कि 9 नंबर में एक add कर दिया हमेंने क्योंकि आपको बता है consecutive number का जो difference ह होता है वह बन होता है ठीक है और इसकी वैलिए दो को तो मल्टिप्लाई कर दो तो 22.5 को अगर मैं इससे मिल्टिप्लाई करो तो से तो कितना एगा 45 आएगा चीक है तो वाइस आफ नाइन्थ नंबर 45-144 तो 9 नंबर जो आपके आज 22 आगया आएगा आपके बास आपको बताना है largest integer largest integer मतलब 18 नंबर आपको बताना है ठीक है तो 23 में आपने देखा ये कितना नंबर है 8 तो 23 में अगर आप 8 जोड़ो तो कितना जगा 31 यहाँ फिर आपने option में देखा कि एक ही नंबर है जो 23 इससे बड़ा है ठीक है तो वही option correct हो जाएगा अगर यहाँ पर ऐसा होता option में कि 30 31 32 दिया होता फिर तो चलो आपको चेक करने की ज़रूरत है ध्यान से कि आप addition multiplication में कुछ गलती ना रगए अभी 23 option ओपर कोई है नहीं एक ही option ओपर है तो वही answer होगा अब यह वोला question है आ अगर एक number n को मैं 6 से divide करूँ तो remainder जो है वो 2 आई ठीक है तो आपने देखा question में आपको बोला है क्या कि remainder कितना आएगा अगर n square प्लस n प्लस 2 हो जाए ठीक है तो आपने देखा n को अगर 6 से divide कर remainder 2 है अगर मैं n का square कर दूँ तो remainder का भी square हो जाएगा सबको बता तो remainder कितन करने से remainder कितना था चार n को डिवाइड करने से कितना था 2 प्लस 2 बाइचे तो आपने देखा यह कितना आगया 4 प्लस 2 6 प्लस 2 8 बाइचे तो 6 को अगर मैं 8 से divide करूँ तो remainder कितना बनता है 2 तो यह आपका 2 जो है correct answer जो है अब यह वाला question है कितना pathetic कितना simple question है आपको बोला ह यह जो है किसी काम को करता है 15 दिन में भी उसी काम को अखेला 21 दिन में कर देगा total time given total work निकाल लो total work कितना आगया 15 का सब्सक्राइब कितना जाएगा 15 सब्सक्राइब काम करना अगर शुरू करें तो कितने दिन में कितने दिन में same work जो एक काम है इसको complete कर देंगे दोनों साथ में मिलके तो आपने देखा total work कितना 15 इंटू साथ एक दिन में एक दिन में एज अब यह वाला question है आपको जो answer की given थी उसमें जो correct option था वो 18 cm आपको दिखाया गया था पर correct option जो है वो 16 cm है वो आप correct कर लेना जो answer की SSC ने release की थी उसमें option जो है गलत था correct किया हुआ तो option जो है 16 cm जो है वो correct answer है ठीक है PQR एक प्रेंगल है S जो है point है किस पर QR पे और PS जो है angle by sector है angle P का मतलब angle QPR का PQ की length आपको देदी 12 cm आपको QS की length देदी 3 cm आपको बोला है क्या QR जो है वो कितना है total जो है वो 7 cm है आपको बोला है क्या की PR की length बताओ तो आपने देखा कि अगर QR जो है अगर QR जो है 7 cm है जिसमें से QS जो है वो 3 cm है तो SR जो है वो कितना हो जाएगा 4 cm हो जाएगा तो आपको एक चीज़ब यहां से बताए क्या कि PQ by PR जो था वो QS by SR के equal था मतलब PQ और QR का जो ratio होगा वो QS और SR के ratio के बराबर होगा तो 3 की value अगर 12 है एक की value 4 और 4 की value कितनी हो जाएगी 16 cm जो कि आपका correct answer है ठीक है मैंने कुछ ने किया मैंने QS और SR का ratio बनाया 3 ratio 4 जो की PQ और PR के ratio के बराबर था तो PQ की value अगर 12 है और PQ का ratio 3 है तो PR की value कितनी आ जाएगी क्योंकि उसका ratio 4 है तो हमने देखा 3 की value और 12, 1 की value 4, 4 की value जो बोला हो जाएगा अब यह वाला question आपको बोला है तीन साल पहले फादर और उसके सन की age का ratio जो था वो कितना था 8 ratio 3 after 4 years जो उनकी age का ratio हो जाएगा वो कितना हो जाएगा तो आपने मान लिया क्या आपने मान लिया कि यह जो है प्रेजेंटेज है यह जो मैंने बार बनाया यह जो मैंने line खिची है प्रेजेंटेज है इस से तीन साल पहले की बात हो रही है और इस से चार साल बाद की बात हो रही है तो आपने देखा जो टाइम गैप है यहां जो डूरेशन है वो कितने साल की बोली साथ साल की मतलब फादर की एज जो है तीन साल पहले father और son की age का ratio जो है 3 साल पहले का बोले और 4 साल बाद का तो मतलब यह जो ratio में difference आएगा यह 3 साल पहले की ratio है यह 4 साल बाद की तो मतलब जो time है यह gap है कितने साल का है 7 साल का तो आपने देखा कि son की age 3 साल पहले ratio में कितनी थी 3 बाद में कितनी होगा आपने देखा, फादर का रेशो तीन बड़ा, सन का रेशो दो बड़ा, और दोनों की एज जो है, वो साथ सा साल बढ़ी है, तीन साल पहले से, साथ साल बढ़ी है, मतलब इसकी एज का गैप भी साथ साल है इन दोनों रेशो के बीच में, इसकी सन की एज का गैप भी साथ सा अब यह लगे इस difference को equal वनाने के लिए अपलोग क्या करो है आपने देखा 11 25 इसे च साथ का अड़तालीस से बच्छमन हुआ तो कितने का इंक्रीमेंट साथ का आप देखो रेशो का डिफरेंट जो है वो सेम है फादर और सन की और एज का गैप कितने है साथ साल ठीक है तो साथ की वेल्यू कितनी आ गई आपको बोला कि प्रेजंट डेज ऑफादर बताएं प् देखो गए कि आपके और प्रेजंट एज ऑफादर आ गई या फिर आसा कर सकते हैं कि पच्छन की वेल्यू निकालेंगे एक की वेल्यू है इक पच्छन ऑफ यह चाहर साल बाद है पच्छन रहाएं से चार निकालो तो क्या बना जाएगा उफ प्रेजंट डेजिश ओप पानसो तो पानसो से कम कितनों के डेली वेजेज तो आपने देखा कितना जादा है 40, पूछा किस पे है, 6.5 यानि कि 35 पे पूछा है, इंटु 100 परसेंट, तो आपने देखा है, ये गया 7 पे, ये गया 8 पे, चीगा है, तो ये आपके बास हो जाएगा, 114.28 परसेंट, यानि कि ये क्या लिखा है, एक प्लस एक बटे साथ, तो एक इंटु 100 परसेंट, तो ये दो 100 परसेंट ऐसी आगया, और एक बटे साथ, इंटु 100 परसेंट ही इतना होदा, 14.28, तो 114.28 होगा, तो 114.13 परसेंट पोल सकते हैं, इसे, आपको बोला है, in which of the following year is the ratio of the income to expenditure the minimum, ठीक है, तो इंकम कोल सा बारा है, निले वाला expenditure लाल तो आपने देखा, 2014, 2016, 2017, 2018, देख लो minimum कौन सा है, तो आपने देखा, ये 25 पर जाएगा, तो ये 7 और ये 9, तो 9 बटे साथ जो होता है, वो आपका कितना होता है, एक पॉइंट, एक पॉइंट, दो के आसपास होगा, दो से भी जादा ही है, ठीक है, और ये अगर मैं काटू तो आप देख रहे हूँ, ये 13 बाए 11 होगा, और ये तो 50 पी जारा सी ता अच्छे हैं, और ये 7 पर गया, 7 बाए 6 कितना होगा, एक पॉइंट, एक के आसपास दे भी, और ये अगर मैं देखूं तो ये किस पर गया, 13 और 14 बे, 14 बाए 13 तो ये 1.13, 10, 1.0, तो मिनिमम जो है, यही है, 208, क्योंकि 1.0 वैल्यो आ रही है, उससे आगे में लेना देना नहीं, आपको बोला है था, टोटल नमबर अफ पीपल, विजिटिंग मॉल ए, और म 1500 और 700 कितना हो गया, 2200 हो गया, 2200 में आप 840 और 560, एड करोगे, तो ये कितना हो गया, आपको बास 14, ये 36 हो गया, इस वट परसेंटेज आफ तोटल नमबर अफ पीपल विजिटिंग मॉल भी, यानि नीले वाला बार, Tuesday, Thursday, Saturday, Sunday, तो आपने देखा कि 1350 में अगर मैं 1100 जोड़ूं तो ये 2450 हो रहा है, और 700 और 7500 कितना हो रहा है, 1450, यानि कि ये आगया 49, तो ये बताने, 3649 का कितना परसेंट है, तो कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो ये आपका 92.3 परसेंट आजाएगा राउंड ओफ में, वैसे तो इसको सॉल करके आपके बास आना चाहिए कुछ, 92.27, 28 के बास, तो राउंड ओफ करके आपके बास 92.3 परसेंट आजाएगा, अब ये वहला कुशन आपको बोला है, तो आपने देखा, तो 36 जो है, इसको कितने पर कटेगा, 3 पर कटेगा, 36 दो नी 72, 36 दिया, 108 और ये 3,45, तो 34,500 जो है, आपका करेक्ट आंसर होगा, तो इस वीडियो में इतना ही, वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना, फ्रेंड रिलेटिव नों जो भी आपका तैयारी कर रहा हूं, कमेंट कर देना, अपने प्रीशेस रिवियू, फॉलो कर लेना, थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो, आप लोग खुश रहें, तैयारी करते रहें, थैंक्यू,